हेलो गाइज, वेलकम बाग तो मैं यूट्यूब चानल और मैं उमीद करती हूँ कि आप सब लोग हेल्दी होंगे, हापी होंगे, आपके बच्चे खुश होंगे, हेल्दी होंगे तो मेरा आज का टॉपिक यह है कि किया आपके बच्चे बैट पे अभी भी सूसू करते हैं और उनको कैसे ट्रेन करा जाएं सूसू और पॉट्टी के लिए कि वो बैट पे सूसू ना करें जब तक वो यह नहीं समझ जाता कि आप क्या बोल रहा हैं चोटे बच्चे को पहले ट्रेन यह समझना जरूरी है कि पेरंस बोल क्या रहा हैं उनसे क्या कहना चाहते हैं तब तक बहुत मुश्किल है उनको ट्रेन करना हाँ कुछ बच्चे जो है आप स्टार्टिंग से ही जब वो बाई बर्थ मतब जब वो पैदा होएं तब उनको आप लटका करके पलंग से दोनों पैर पकड़ करके श्ष ऐसे करके आप उन्हें आदर डालिये तो वो करने लगेंगे पर वो बहुत ही मुश्किल होता है most of the mothers प्रेश के लिए क्योंकि वो अल्रेडी तना परिशान होती है बच्चे की परवरिश को लेकर के और चीजों को लेकर के कि ऐसा कर पाना उनको याद नहीं रहता है और क्योंकि और यह टाइम टेकिंग भी है बच्चा एक बार में सुसुवाने जिसे कहते है उसको सुसुव बारा पंदरा बीस बार में बच्चा करने लगेगा कि तो वो मदर्स जनरली आजकल की जनरेशन की अवोईड ही करती है दादी नानी के काम यह थोड़ा जादा होता है तो अब आपका बच्चा 2-5 साल का हो गया है आपको मन है कि आपका बच्चा बैट पे सुसू ना करें त कोरी no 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 very bad very bad जमीन पर सुसू करना हैं आप पॉइंट करिए फर्ष की ओर बेड़ पर सुसू नो जमीन पर सुसू और फिर जैसे वो कभी जमीन पर खड़ा हो तो श्च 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 जमीन पर उसको बोलिये कि जमीन पर सुसू करे या बात्रूम में ले जाकरके पर्सनल ओर्गन की तरफ आप बोल सकते हैं कि यहां सूसू यहां सूसू तो क्योंकि छोटा बच्चा दो धाई साल का भले ही बोल ना पाए बहुत अच्छे से क्योंकि गर्ल्स तो बोलने लग जाती हैं बोईज यूजूली थोड़ा टाइम लेते हैं जादा बोलने के मतलब जो भी नेटिव लांगविज हो आपके घर की बेंगौली, इंगलिश, हिंदी, whatever तो वो समझने लग जाते हैं तो फिर वो रिस्पॉंस करने लगेंगे तो और दूसरी बात ही है मैं बताना चाहूंगी कि जब बच्चा सूसू करे आपके बताई हुई जगह पे बicaid यह ठले रहे लगे, बहुत अच्छा है एसे करके आप उसे भर जब यह जब जमीन पर सूसू करता हूँ या बात्रूम नहीं पाटी करता हूँ तो फिर सब लोग मुझे अप्रिशीयेट करते हैं, बहुत क्षण नहीं करता, तो फिर बच्चा हर बार जा रहे जा करक करेंगे तो जानवर तक करने लग जाता है वहीं बताईवी जगा फिर सुसुपाटी फिर यह तो इंसान का बच्चा है तो यह तो समझी जाएगा ना तो थोड़ा आपको बस पेशन्स रखना पड़ेगा दो चार बार बहुत जल्दी आईए नहीं कि मेरा बच्चे एक तम देट साल में दो साल में करने लगे हाँ घर में जो बड़े बुज़ूर्गोतने वो पीछे पड़े रहतने हैं कि हाँ थोड़ा तुमने सिखाया नहीं यह नहीं करा वो नहीं करा कोई बात नहीं उन लोग की आदत होती है थोड़ा पेशन्स रखिए बोलने दीजे उनको उनकी एज निकल गई है और अब वो क्या ही करें यहीं सब थोड़ा सा यह सब पॉइंट आउट करेंगे ही और थोड़ा सा आदत को इगनौर करना ही बहतर है घर में शान्ती और सुख बनाए रखने के लिए मेरे घर में भी ऐसे ही होता है मैं भी इगनौर करती हूँ और थाई साल में सावा दो साल में लगबग मतलब मैंने और दोसाल का था îtलिव है श्वD बच्चा तब ही मैंने स्टार्ट किया और वो सीख गया 2-3 दिन चार दिन में धी फिर वो पलंक से उतर के जमीन करहरें लगा दो तीन फ會 उस ने नहीं बहा करा पर फिर जब हम जोड़ा डाटा मेरे और मेरे हस्बेंने क्यों करat OFF करा यहां पर करते हो तुम गंदे बच्चे हो तुम यहां नहीं करते हो जहां बताया है यहां नहीं करते हो यहां करा करो बेट से उतार करके उसको समीर में करा तो फिर अब हमको नहीं जरूरत पड़ती है तो जब सुसू आती है तो वो बता देता है हां पर ट्रावलिंग मे we still need diapers because उसको नहीं पता कि traveling में suddenly goat से उतर के जाना है तो बच्चे की निकल जाती है तो फिर ऐसे में आप भी diapers क्यारी करिए क्योंकि बच्चा है तो छोटा ही न भी तो बस आज के वीडियो में इतना ही और अगर आपकी और कोई problem हो तो आप मुझे ज़रूर बताएगा मैं उसको पर भी वीडियो बनाएँगी thank you और बस healthy रहे है खुश रहे है